ओम साहिराम हरहर महादेव आज का साइन संदेश आज गुरुवार का दिन है जो साइन भक्तों को बहुत प्रिया है आज की दिन हमें बाबा की चर्णों में जरद्धा और सुबूरी का दीप का वश्य जलाना चाहिए क्योंकि भगवान भक्त का भाव देखते हैं जैसा उसका भाव होता है वैसा यूसे फल मिलता है और मैं जानता हूँ मेरे बच्चे आपने हर मुश्किल हालात का डट कर सामना किया है लेकिन अपने विश्वास को कभी डगमगाने नहीं दिया है मैं जानता हूँ कि इस बुरे समयने सब कुछ आप से छेन लिया है आपकी इज़्जत भी चली गई है धन धोलत भी चले गई है और रिष्टे भी आप से दूर हो गई है लेकिन अपने बाबा पर विश्वास रखो क्योंकि मैंने तुम्हाज मुश्किल हालात से लड़ते देखा है और अपने विश्वास को कभी तोटने नहीं दिया है दुनिया के सामने कभी अपने हिम्मत को तोटने नहीं दिया है और तुमने अनभव भी किया है कि तुम्हारे पास धन की एक पाई भी ना हो लेकिन फ तुम्हारे जीवन में होने वाले हैं जिस काम को लेकर तुम इतने दिनों से इतने महीनों से मेहनत कर रहे हो आज उसका प्रणाम तुम्हें मिलने वाला है और मैं जानता हूँ तुम चिंतित हो लेकिन तुम्हारा विश्वास देड़ है जब तुमने मेहनत की है तो तुम्ह भी अवश्या मिलती है और धन की चिंता तो बिलकुल करना छोड़ दो क्योंकि तुमने पहले भी अन्वव किया है और आगे भी ऐसा ही होगा चाहे जितने धन की आवश्यक्ता हो तुम्हारे बाबा कहीं से भी पैदा करेंगे लेकिन तुम्हें कहीं तूटने नहीं देंगे तुम्हें कहीं हारने नहीं देंगे ना ही तुम्हारे किसी काम को रुखने देंगे इसलिए अपने बाबा के चरणों में विश्वास रखकर आगे बढ़ो और जो प्रणाम तुम्हारे सामने आने वाला है उसके लिए तैयार रहो क्योंकि बहुत बड़ी खुश ख़वर इस बात की चिंता मत किया करू कि समय के अभाव में तुम मंदिर नहीं जा पाते हो या पूजापाठ ढंग से नहीं कर पाते हो अपना करम अच्छे सिवर्ते रहो वही मेरी पूजापाठ है सदा खुश रहो सदा जबते रहो ओम साहिराम हरहर महादेव